हेलो फ्रेंड्स और हमारे प्रिये छात्रगन आज हम एक महत्रपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे जैसा कि आप इस वाइड बोर्ट पे दिख रहा है और वो हेडिंग है syllabus and a strategy for JPSC men's examinations JPSC मुख परिछा की रन नीती और उसके पाठ्थिक्रम छात्रगन मैं समझता हूँ आपको JPSC मुख परिछा की तियारी से पूर्व आपको उसकी रन नीती उसके पाठ्थिक्रम कैसी होने चाहिए आपको इसकी बिस्त्रित जानकारी पूर्व में अच्छी तरह से हो जाए उसी को लेकर आज हम मैं सवरूप सर हाजिर हुआ हूँ छात्रगन जैसा कि आप देख रहे हैं JPSC मुख परिछा की मैं बात करूँगा और साथ में ये भी बात करेंगे कि JPSC मुख परिछा को प्रशनों का उत्तर कैसे लिखा जाए उसकी रन नीती क्या हो कौन-कौन से टॉपिक को टच किया जाए कौन-कौन से भाग को आप छोड़ सकते है इस सारी बाते हम इस लेक्चर के माद्यम से समझने के परियास करेंगे छात्रगन दोस्तों आपको सबसे पहले ही जानना है कि JPSC का सिलेबस क्या है कितना फूल माग्स है सारी सेक्षन का उत्तर लिखना है या नहीं लिखना है या किस को छोड़ना है अगर इसकी जनकारी ना हो आपको तो निस्षी तोर पे आपको सफलता प्राप करने में बहुत ही कठिनाई होगी तो आज उसी कठिनाई को दूर करने के लिए मैं हाजिर हुआ हूँ तो छात्र गन सबसे पहले समझेंगे हम कि JPSC की मुख परिच्छा की सिलेबस क्या है तो छात्र गन JPSC जो मुख परिच्छा होती है ओ JPSC 1, 2, 3, 4, 5 तक का सिलेबस अलग रहा JPSC 6 से का सिलेबस वहाँ से JPSC 6 से सिलेबस चेंज की गई चेंज कैसे की गई? आप यह देखिए JPSC मुख परिच्छा में टोटल प्रस्ट पत्र जो होंगे ओ छे होंगे 6 पेपर होंगे जैसे JPSC मुख परिच्छा में जो पहला पेपर है पेपर 1 उसके बाद पेपर 2 पेपर थर्ड पेपर फोर फिर पेपर फाइफ और फिर पेपर 6 JPSC मुख परिच्छा में आप से टोटल मुख परिच्छा में 6 बिसाई का परिच्छा लिया जाएगा मदा टोटल प्रस्ण पत्र 6 होंगे उसमें से आप एक एक प्रस्ण पत्र के बारे में समझें कि किस प्रस्ण पत्र में कौन सा पाठी करम होगा और कौन सा सब्जेक्ट होगा जैसे जैपियसी पेपर वन हिंदी पलस उंग्लिस का होगा और इसके फूल मार्स सो रहेंगे हंडिड रहेंगे इस हंडिड में हिंदी से पचास प्रस्ण यह फूल मार्क्स होगा आपका फूल मार्क्स पचास प्रस्ण हिंदी से रहेंगे और पचास प्रस्ण इंग्लिस से रहेंगे यह देखिए पेपर वन हिंदी और इंग्लिस का होगा जो केवल qualifying nature का होगा इसमें आपको 30 number लाना अनिवार होगा और ये 30 number दोनों में से किसी से भी आप ला सकते हैं ऐसा नहीं है कि आप 30 number जो लाना है वो 15-15 हिंदी और इंगलिस दोनों से लाना है बिल्कुल भी नहीं हिंदी और इंगलिस से cool person पत्र जो है cool full marks 100 number के होंगे उसमें आपको केवल 30 number लाना है ये qualifying paper का nature है यद भी इस 6 JPSC में इसकी marks जोड़ के merit बनाई गई है जो बहुत ही बिबाद हुआ जिसका अभी high court supreme court में case सर रहा है JPSC 5 तक qualify paper को नहीं जोड़ा जाता था लेकर इस 6 JPSC में qualify paper को जोड़ दिया गया यद भी यद केवल qualifying nature का है इसकी number पर मुख परिच्छा में नहीं जोड़ी जाती है नहीं जोड़ी जाएगी no doubt 6 में जोड़ी गई है बहुत बिबाद हो गया लेकिन याद रखे मैं समझता हूँ कि जब 789 का जो form आने वाला है उसमें सायद इस qualify paper पर में इसकी number नहीं जोड़ जाएगी ऐसा पार्ठ करम में जब syllabus आएगी notification आएगी तो ऐसा लिखा हुआ रहेगा मतलब आपको यह मानब चलना है कि paper 1 केवल qualify है आपको 30 नमर लाना है 100 में और ओ 30 नमर Hindi, English जोड़ के लाना है आपको अलग-अलग qualify करने का कोई बाध्यता नहीं है अब आप समझेंगे कि सर इसमें आता एक प्रस्न क्या है इसमें Hindi और English में आएगा क्या तो Hindi और English में 15 नमर का essay Hindi में 15 नमर का निबंद जिसे बोलते हैं essay English में रहेगा essay 15 नमर का उसके बाद दोनों से रहेंगे ब्याकरन 10 नमर का दोनों में रहेंगे comprehension जिसे बोलते हैं comprehension दोनों में रहेंगे संचेपन तो Hindi में भी Grammar Hindi में भी निबंद English में निबंद Hindi में Grammar English में भी Grammar 10 नमर का English में भी संचेपन Hindi में भी संचेपन comprehension दोनों में मतलब दोनों पेपर में Hindi और English में मतलब काने कारत है essay, Grammar comprehension और प्रेशिस संचेपन चार भाग में यह प्रेश्ट पत्र बठा रहेगा चार पार्ट निबंद ब्याकरन comprehension और संचेपन सिम यहाँ भी रहेगा essay Grammar comprehension और प्रेशिस टोटल नमबर 50-50 रहेंगे आपको किवल 30 नमर लाना है यह किवल कॉलिफाइंग निचर का पेपर है इसकी नमबर नहीं जोड़ी जाती है मुपरिछा में यद भी सिक्स में जोड़ दी गई जिससे बहुत बड़ी भी बात हो गई चाहर कोई बात नहीं आपको यह जानना है कि आपको इस पेपर में किवल कॉलिफाइंग करनी है Next हम आते हैं पेपर टू पर यह पेपर टू पेपर टू Language and Literature Language and Literature का सा है इसे भासा साहित पेपर कहते हैं और यह पेपर कालफू पूमार्स 150 चाहतरगन जब भी बात हो कि मुख परिच्छा का तो तुरंत मन में आएगा कि उत्तर बिसे निष्ट होगा आपको उत्तर लिखना है ना कि objective होगी लेकिन हम बताएंगे बाद में कि objective भी मुख परिच्छा में पोछी जाएगी वो हम आगे बताएंगे आपको तो पेपर वन में जो प्रस्न आएगे निबंद, comprehension, प्रसिस, जो भी आएगा ब्याकरन वो आपको लिखना पड़ेगा जैसे कारक किसे कहते हैं लिखिए आपको उत्तर लिखने कराएगा निबंद, टॉपिक देगा किसी बिसे पर आपको उसका उत्तर लिखना है विसे निष्ठ होंगे ना कि वस्तुनिष्ठ होगा हम नंबर हम पेपर टू की बात कर रहे हैं पेपर टू लैंग्वेड एंड लिटरेचर है भाषा और साहित है जिसका फूल मार्स 150 नंबर का है यह 6 GPSC से जोड़ी गई है अगर कहीं 24 की बात होती है तो केवल पेपर टू है लैंग्वेड एंड लिटरेचर हम बता दे इस भाषा साहित में करना पढ़ना क्या है जैसे जार्खन में जो जन जाती और यहां के सदान जो भासा है उसे मुक रूप से जो भासा लैंग्वेज लिखी जाती है पढ़े जाती है बोली जाती है उसमें सामिल है खोर्ठा नागपूरी पंचपरगनिया कुर्माली के अलावा संथाली मुंडारी कुडुक हो खड़िया यहां की सदानी और जन जाती है भासा बोली जाती है लिखी जाती है के अलावा हिंदी इंग्लिस बंगला और संस्क्रीट यह जो मैं बात बताया भी आपको लैंग्वेज यही लैंग्वेज से लिट्रेचर भासा साहित से परश्ट आपके यहां पूछे जाएंगे मतलब आपको यहां पे च्वाइस करना है कि भासा साहित में आपको कौम साथ लैंग्वेज लिट्रेचर रखना है आपको किस पर पकड़ है हिंदी पर इंग्लिस पर बंगला पर संस्क्रीट पर कि खोठा पर कि बंगला पर कि कुर्माली पर नाकपूरी पर पंजपरगनिया पर कि संथाली पर कि कुर्ग पर कि मुंडारी पर कि होव पर कि खड़िया पर कौन से लैंग्वेज लिट्रेचर पर आपको पकड़ है इसी सब्जेक्ट को यही पेपर टू है मतलब आपको किसी एक भासा सहित की चोईस करनी है और उसी से 150 फूल मार्स का प्रश्ण आपसे पुथा जाएगा जिसका उत्तर आपको बिस्तार पुरुवक लिखना होगा छातरगन मैं समझता हूँ जहां तक मेरा एक्स्परियन्स है और इस सिक्स जे पेसे में भी और वन से टू, त्री, फोर, फाइप में भी मैंने देखा है मैं खुद इस बार जे पेसे का इंटर्व्यू दिया था मैं देखा हूँ कि मैक्सिमम लड़के इंटर्व्यू बोर्ड में हमार जितने दोस्त थे हमार जितने कलिक थे लगभग सभी का पेपर खास कर नौर्थ छोड़नाकपूर जीले का पेपर मैक्सिम लोगों का खोर्ठा ही रहा था यदपी गठनी छोड़नाकपूर के लोगों का कुर्माली पजपरगनिया भी लेंग्वेज और लिटरिशर में था मतलब कहने का यह अर्थ है कि लेंग्वेज लिटरिशर में अगर यहां की कोई भासा को चूच किया जाए तो मैं समझता हूँ जैसा मैरा ऐसा मानना है यह बिलकुल फिक्स नहीं है पर तो ऐसा मारा मानना है कि अगर आप यहां की कोई लेंग्वेज लिटरिशर के पेपर च्वाइस करते हैं तो अच्छी नंबर आती है खास कर मैं समझता हूँ खोरठा पर तो छात्रगन अगर आपकी हिंदी पकड़ अच्छी है अंग्रेजी अच्छी है बांगला अच्छी है संस्क्रीट अच्छी है तो इसका भी पेपर आप रख सकते हैं इसमें कोई बैंड नहीं है आप 9-10 लैंग्विज लिटेटर में किसी एक पेपर को चोईस कर सकते हैं अब समझेंगे आप लोग कि आखिर इस पेपर में लैंग्विज लिटेटर में प्रश्ण आता क्या है तो चात्रगन जो आप च्वाइस करेंगे भास साहित दे उसकी उत्पत्ती विकास की कहानी उसकी ग्रामर पोजिशन उसके कौन-कौन साहित हुए उसके कौन-कौन साहितकार के पुस्तक हुए उस पुस्तक में क्या बात है कहे गई है उस लैंग्विज लिटेटर की कौन- मुहाबरा पुछी जाएगी आपसे, आपसे यही पुछी जाएगी कि उस language literature का कौन कौन साहित पिकार हुए, उसकी कौन कौन से जीवनी हुई, कौन कौन रचनाय हुई, उस रचना में कौन सी बात कही गई है, उस language literature की कौन कौन कहानी है, कौन कौन कवीता है, इस सारी बाते आपको language and literature chapter में पढ़ना है जिसके cool marks 150 होगा उत्तर बिस्तार पुरुवक आपको लिखनी है आपके question में ये रहेंगे कि कितने सब्दों में उत्तर दिया जाए तो शातरगन मैं समझता हूँ आप paper to language and literature के बारे में अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि इसमें हमको पढ़ना क्या है च्छातरगन इस paper में paper two में जो question रहेंगे वो question का cool marks 150 नंबर का ही होगा आप याद रखिए कि paper one 100 नंबर का ये qualify होगा आपको 30 नंबर लाना है वो 30 नंबर आप दोनों मिला के या किसी एक में भी ला सकते हैं ये कोई बैन नहीं है कि आपको 30 नंबर दोनों में अलग अलग qualify करने है ये केवल qualify nature का है paper two language and literature जो बहुत ही महत्पूर्ण syllabus का एक पार्ट है जिसका फूल मार्स 150 है इसकी नंबर इसकी मार्स merit list में जोड़ी जाएगी मतब मुख परिच्छा का जब merit list बनाए जाएगा interview के selection के लिए तो उसकी नंबर paper two का नंबर मुख परिच्छा का जुगरना किया जाएगा merit बनाने में उसका नंबर language and literature पर आपको बिसेश रूप से ध्यान देने की आ सकता है चात्रगन अब हम बात करेंगे JPS से नुक परिच्छा paper third का इस paper third का cool marks 200 नंबर का होगा 200 marks और इस paper में paper third में आपको पढ़ना है social science social science जिसे बोलते हिंदी में समाजिक बिज्ञान इसमें से full marks 200 का रहा और इस social science में जो subject जो topic पढ़नी है आपको पढ़ना है history and geography का paper होगा paper third जो 200 marks का होगा आप paper third के बारे में बिशेश रूप से बाते आप जान लें कि मैं क्या कहने जा रहा हूं इस paper पर paper third की full marks 200 नंबर की होगी और इसकी marks मतलब paper two से लेकर six तक का marks आपके मुख पर इच्छा में जोड़ी जाएगी जब merit list बनाई जाएगी paper third social science की होगी history और जिगरफी का उसमें से history में history का चार पार्ट होगा A, B, C, D A में ancient India B में medieval India C में modern India और D में जार्खन का history प्रस्ण हैगा मतलब paper third social science जो history और जोड़ी का प्रस्ण पत्र होगा उसमें से history का चार सिक्षन होगा ancient, medieval, modern और जार्खन का इतिहास ancient, medieval, modern D जार्खन का इतिहास history का चार पार्ट होगा चार सिक्षन होगे और जोगरफी का भी चार सिक्षन होगा भुगोल का भी चार सिक्षन होगा एक होगा physical geography that means world geography भौतिक भुगोल physical geography भारत का भुगोल Indian geography खासर के इंडियन का भारत का भौतिक भुगोल भारत भौतिक भुगोल मतब वर्ल्ड फिजिकल और इंडिया फिजिकल A, B C में होगा भारतिय या भारत का संसाधन resource geography और नंबर D होगा जारखन जुगरफी ठातरगन यहां गौर किजिए पेपर थर्ड जो सोशल साइंस की होगी उस सोशल साइंस में हिस्ट्री और जुगरफी से प्रशन आएगा लेकिन हिस्ट्री में चार सेक्षन दिया गया है ancient, medieval, modern और जारखन का इतिहास जुगरफी का भी चार सेक्षन होगा world physical, india physical, india resource जारखन जुगरफी भातिक भुगोल बिश्व, भातिक भुगोल भारत संसाधन भुगोल भारत और एक होगा जारखन का भुगोल चार चार सेक्षन total सेक्षन यहाँ पर आठ हुआ आठ सेक्षन से प्रशन आपके प्रश्ट पुछतिका में रहेंगे आठों सेक्षन से प्रश्ट पूछा जाएगा प्रश्ट रहेगा लेकिन यहाँ पर एक महतुपून बात है कि परश्र तो हमारे आठ सिक्सन से रहेंगे लेकिन जवाब, लेकिन आपका उत्तर हिस्ट्री के किसी दो सिक्सन से ही देना होगा उसी प्रकार जोगरफी का चार सिक्सन है लेकिन आपका उत्तर किसी दो सिक्सन से ही देना होगा मतलब परश्र एंसिन से भी रहेंगे, मिडियेबल से भी रहेंगे मौडन से भी और जारखन के इतिहाद से भी रहेंगा लेकिन आपका उत्तर किसी दो सिक्सन से ही होगा आपको दो सेक्षन का उत्तर देना नहीं है यहाँ पर आपका च्वाइस है कि आप उत्तर कौन से देना चाहेंगे उसी परकार भुगोल से भी चार सेक्षन होंगे लेकिन आपका उत्तर किसी दो सेक्षन से होगा आपको दो सेक्षन का जवाब नहीं देना है इतिहास के चार पार्ट है भुगोल के तो इतिहास के चार पार्ट में किसी दो पार्ट का उत्तर देना है और भुगोल में भी किसी दो पार्ट का उत्तर ही देना है दो पार्ट का उत्तर नहीं देना है यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है कि आपका उत्तर कॉम सेक्शन से हो तो section A अगर मान लिया उत्तर section A से होगा तो question पुछा जाएगा आपसे 40 number का section B देना चाहेंगे तो 40 number का भूब में अगर जवाब देंगे दो section का तो 40-40 मार्श का प्रशन पूछा जाएगा लेकर उत्तर जब दो ही होगा जब उत्तर देंगे दो section का और each question का फूल मार्श 40 होगा तो 40-40-40-40 यहां तो फूल मार्श हुआ मात्र 160 फूल मार्श 160 हुआ तो अब आप सुचेंगे कि जब हमको 4 का उत्तर देना है और each person 40 मार्श का होगा तो यहां पर फूल मार्श तो 160 हुआ बिलकुल सही बोले आपने चातर गन आप सही सोच रहे हैं लेकिन बाकी जो 40 नंबर का बच गया प्रस्ण ओ 40 नंबर आपसे objective रूप में पूछी जाएगी वहां पर multiple choice होगा मतलब बाकी बचे 40 नंबर का question फूटी मार्श कोष्ण objective पूछा जाएगा objective वस्तुनिष्ट होगा पूछा जाएगा कि प्रस्ण आएगा कि हडपा सब्यता की खुदाए किस वर्ष की गई थी 1922, 22, 24 ऐसा प्रस्ण रहेगा लोथल भारत के कौम से राज में हडपा का एक मुक्ष केंदर है राजथान, गुजराद, मतपरदिस, उत्तरपरदिस तो यहाँ पर आपको प्रस्ण रहेंगे 40 मार्श का लेकिन प्रस्णों के संख्या 20 ही होगी मतलब 20 प्रस्ण objective पूछा जाएगा और each objective marks 2 रहेंगे प्रस्ण 20 रहेगा लेकिन इच प्रस्ण का full marks 2 नबर का होगा मतलब 20 दिनों 20 दिनों चालिस तो छातरगन आप समझ गये होंगे कि पेपर थर्ड हमको लिखना है 160 का लिखना है बाकी 40 नंबर का प्रस्ण objective होगा और उस objective में प्रस्ण 20 रहेंगे और उस 20 में इच प्रस्ण 2 marks का होगा और वहाँ पर मुझे multiple choice दिया जाएगा उसमें से उत्तर एक लिखना है मतलब choice करना है पहला का B, second का T, second का L, second का जो भी है पहला का A, B, C, D चार का उतर, D, चार का D यहाँ पे आपको प्रस्ण objective रहेगा लेकिंगे चातर गन एक महत्वपुर्ण बात है कि हिस्टरी का चार सेक्षन जुगरफी का चार सेक्षन उत्तर किसी दो सेक्षन से देना है लेकिं जो question objective पूछा जाएगा उसमें कोई अलग से नहीं है कि आप किसी प्रस्ण को चोड़ सकते हैं 20 का 20 प्रस्ण का उत्तर आपको देना है और वो 20 प्रस्ण संपूर्ण पार्ठिक्रम से रहेंगे मतलब यहाँ पर 24 है कि आप किसी दो दो सेक्षन का ही उत्तर दे सकते हैं लेकिन यह जो question रहेगा 20 नंबर का objective 40 नंबर का जो रह question होगा question 20 होगा full math 40 होगा वो संपूर syllabus से रहेगी तो आप समझ गयोंगे कि paper third में मुझे कौन कौन सेक्षन का twice है कौन कौन सेक्षन का उत्तर हम दे सकते हैं और इसमें question objective subjective दोनों है 40 मार सा question objective होगा संख्या 20 होगा और 4 परस्ट का उत्तर आलग से देना है किसी 4 सेक्षन से 2 सेक्षन history से 2 सेक्षन जुगरफी से 160 का उत्तर लिखना है और बाकी 40 का मुझे वस्तरनुष्ट के रूप में जवाब देना है ओके छात्रगन अब हम आते हैं पेपर फोर पे पेपर जो फोर है ओ है ये पेपर फोर भी 200 सेक्षन है और ये पेपर फोर में प्राइब को इंडियन प्रोटी एन कंट्रिजिशन्स मतलब आपको पढ़ना है भारतिय समयधान और राजब्यवस्था भारतिय समयधान राजब्यवस्था लोगपर्शासन और राजब्यवस्था यहां पढ़ना है इंडियन कंट्रिशन्स भारत समयधान इंडियन पॉलिटिकल भारतिय राजब्यवस्था अडियन लोगपर्शासन और गुड गुवर्नेंस सूसासन पेपर फूर का नाम दिया गया है भारतिय समयधान राजब्यवस्था लोगपर्शासन और सूसासन गुड गुवर्नेंस मतलब एक तरसे देखा जाए तो इंडियन पॉलिटिकल यह राजब्यवस्था पेपर फूर और यह पेपर फूर दो सेक्षन में बटा हुआ होगा दो सेक्षन में जैसे भारतिय समयधान और राजब्यवस्था सेक्षन ए और लोगपर्शासन और गुड गवर्नेंस सेक्षन बे दो सेक्षन में बटा होगा और उस दो सिक्षन से यहां पे सिक्षन ए में प्रशन चार प्रशन यहां से चार प्रशन यहां सिक्षन ए से चार प्रशन सिक्षन बे से चार प्रशन रहेंगे चार चार प्रशन रहेंगे उस चार चार में आपको दो-दो प्रश्णों का उत्तर देना है दो-दो मतलब यहां से भी दो यहां से भी दो 40 नमबर, 40 नमबर, 40 नमबर, 40 नमबर तो 40, 40, 40, 40, 160 बाकी 40 नमबर जो बच गया उससे पुना आपसे अब्जेक्टिव प्रश्ण पूछा जाएगा जिसकी संख्या 20 होगी वस्तुनिस्ट होगा मल्टिपल च्वाइस होगा जिसका कूल नमबर, 40 होगा इच कोश्चन 20 मार्श मतलब पेपर फोर दू भागे मट्टा होगा ए भाग बे भारति सविधान और आज बेवतास प्रश्ण रहेगा चार प्रश्ण रहेंगे आप किसी दो का उतर देना है 40-40 नमबर का गुड गवर्नेंस और अबनिस्टेशन से चार प्रश्ण रहेंगे इससे भी 40-40 का दो उतर देना है एक सो साथ नमबर का प्रश्ण का उतर लिखना है सेस जो 40 बच गया उस 40 प्रश्ण का 20 प्रश्णों में उस 40 मार्श का 20 प्रश्णों के रूप में आपको अब्जेक्टिब कुश्ण का उतर देना होगा चातर लिखन ये भी आप अच्छी तरह समद गये होंगे यहां पर जैसे पेपर थौर्ड में चोड़ था A, D, A, C, D किसी दो में ही उतर देना है आप दो सेक्षन को पूरी तरह छोड़ सकते हैं यहां पर कोई सेक्षन को आप नहीं छोड़ सकते सेक्षन A से भी जबाब देना है और सेक्षन B से भी जबाब देना है आपके पास अलक से और कोई सेक्षन नहीं है जिसका जिस सेक्षन को आप छोड़ सकते हैं सेक्षन A का भी उतर देना है और सेक्षन B का भी उतर देना आनिवार है होगे छात्रगन अब हम बात करेंगे पेपर 5 और फिर पेपर 6 तो यहाँ देखे कि पेपर जो 5 है और जो पेपर 6 है तो पेपर 5 और पेपर 6 पेपर जो 5 है वो है इंडियन एकनॉमिक्स यह एकनॉमिक्स का पेपर है और इसकी कूल 200 है 200 मार्स का इसे पेपर है 200 नंबर का इस इंडियन एकनॉमिक्स में जो कुश्चन है ओ बिभिन सेक्षन में सेक्षन A, B, C, D में बटा हुआ है A, B, C, D जैसे इंडियन एकनॉमिक्स ग्लोबलाजेशन संस्टेबल डिबलमेंट इस सारी बाते इसे पढ़ने है भारते सविधान बैस्विकरन संसाधन नाम से पेपर फाइफ होगा और ये पेपर फाइफ आपके चार सेक्षन में बटे होंगे फोर सेक्षन में और उचारों से प्रश्ण आपका उत्तर देना होगा जो सेक्षन ए होगा ओ कम्प्लीट नाम दिया गया है भारते अर्थविवस्था के अधार भूत लच्छन जो पेपर जो सेक्षन भी होगा उसका नाम दिया गया है भारते बिकास की रननीती भारते अर्थविवस्था के बिकास की रननीती जो सी चिप्टर है जो सेक्षन सी है उसका नाम दिया गया है आर्थिक सुधार और जो सेक्षन दी है वो दिया गया है जार्खन की अर्थिब्युस्था चाथर गर्ण एकनॉमिक्स का इंडन एकनॉमिक्स गुलरिजेशन, संस्टेबल डिवलमेंट इसका जो प्रश्ण होगा पेपर फिप्ट जो दोस नमर का होगा ये चार सेक्षन में बटा होगा और परते एक सेक्षन से प्रश्ण दहेगा और सब सेक्षन से आपको 40-40 नमबर का जबाब देना अनिवार होगा लेकिन सेक्षन जो एक्रोमिक्स का डी सेक्षन होगा ओ जार्खन की अर्थबिस्था पर प्रश्ण रहेगे सेक्षन डी जार्खन की अर्थबिस्था कर प्रश्ण रहेगा मतलब कहने का ये अर्थ है कि इंडियन एक्रोमिक्स की चार सेक्षन है और चार सिक्षन से सभी सिक्षन से प्रश्न कोश्टन रहेंगे सिक्षन A से दू प्रश्न, सिक्षन B से दो, सिक्षन C से दो, सिक्षन D से दो और सभी सिक्षन में से एक-एक का जबाब देना अनिवार होगा ऐसा नहीं कर सकते हैं आप लोग कि section A और B से ही चार question को आप attempt कर लिए बिल्कुल नहीं आपको चारों section से एक एक चालिश चालिश नमन का question आपको attempt करना है लिखना है 6 जो बच गया 40 नमबर का O 40 नमबर जो बच गया Mars O Mars 20 नमबर का पुना यहाँ पे objective प्रस्न पूछा जाएगा जिसकी cool Mars 40 होगा each question 2 Mars होगा यहाँ पर भी 20 प्रस्न वस्तु निश्ट होगा और 16660 का बिशे निश्ट होगा आपको उसका उत्तर लिखना होगा ओके छात्रकन लेकिन economics का जो section D होगा ओ भारतिय ओ जार्खन की अर्थ ब्युस्था का प्रस्न रहेगा यहाँ पर A, B, C, D सभी से प्रस्न को उत्तर देना है किसी section को आप नहीं छोड़ सकते जबकि याद रखा जाए अगर कही section छोड़ने की बात होती है तो केवल और केवल पेपर थर्ड है next हम आते हैं पेपर 6 पर यह है science and technology science and tech और यह science and tech जो प्रस्न है सेक्षन में बटा होगा चात्रगन आप सुत रहोंगे science and tech में जो A, B, C, D, E पाँच सेक्षन है उच पाँच सेक्षन का टॉपिक क्या है तो जो सेक्षन A है वो physics है सेक्षन B biology है सेक्षन C agriculture science है agriculture science जो संपूर नुप से agriculture science जारखन की किसी बिज्यान वाला टॉपिक है agriculture science जारखन जारखन की किसी बिज्यान नमबर टी environment science है environment नमबर टी environment science परेवरन बिज्यान और नमबर टी technology development तक्निकी बिकास प्रक्षन रहेंगे तुछारखन पेपर शिक्स science टेक का होगा जो पांच भागूं बाटी होगी A, B, C, D, E A में physics B में biology C में agriculture science D में D में environment science परेवरन बिज्यान और E में तक्निकी बिकास परप्रस्द रहेंगे और परतेक खंड से ऐसा नहीं है आप ये ना सोचें कि यहां पर section A, B, C, D, E है section 5 है लग रहा है किसी का यहां भी section छोड़ना होगा बिल्कुल नहीं आपको परतेक section से परतेक भाग से उत्तर देना है परतेक section में 2, 2, 2, 2 परस्ट रहेंगे और सभी में से एक, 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 एक परस्टों का उत्तर देना है इच section 32 नंबर का होगा 32 number का होगा इस section 32 number 32, 32, 32, 32 1, 2, 3, 4, 5 32 number का इस section का उत्तर देना होगा 32 marks का question रहेगा और 32, 32 का question का जबाब देना है इस number तक cool marks होगे आपका 160 32 multiple 5 32 गुना 5 160 फिर नंबर बच गया 40 marks उस 40 marks का 20 प्रस्णों के रूप में आपको objective question पूछे जाएंगे जो प्रिजिक से होगा बालोजी से होगा agriculture science से होगा environment science से होगा तक्नीकी बिकास से होगा इन पांचों से मिला कर 20 प्रस्ण बनाये जाएंगे और जो multiple choice का प्रस्ण होगा और यहाँ पे आपके option चार रहेंगे उस चार में उसका एक उत्तर लिखना है बाकी जो 32 32 नंबर का जवाब देना है वह जवाब आपको बिसेनिष्ट लिखित रूप से विस्तार प्रोग देना है आपका कौन सा प्रस्ण का उत्तर कितना सब्दों में देना है इसका उत्तर इसका प्रस्ण आपसे प्रस्ण के बगल में ही लिखा रहेगा इसका जवाब कितने सब्दों में दिया जाए तो छातरगन मैं समझता हूँ आज आप पेपर वन से सिक्स तक तो आप गौर किजिए एक सो पचास दो सो पेपर टू एक सो पचास पेपर थर्ड दो सो फोर दो सो फिप दो सो सिख दे सो तो दो चार छे आठ और ये डिर सो मुख परिछा का एक्जाम सारहे नौ सो का एक्जाम जो होगा पेपर टू से लेकर सिक्स तक इस सारहे नौ सो होगा इसकी गन्ना मैरिट बनाने में की जाएगी यद पी एक्जाम जो होगा सारहे दस सो नंबर का होगा दस सो पचास नम्मर का एक्जाम होगा प्रन्तु जब मैरिट बनाई जाएगी तो पेपर टू से दैट मेंस साथे नौ सो पर मैरिट बनाई जाएगी यद पर एक्जाम साथे दस सो तक होगी लेकिन पेपर वन केवल कौलिफाई होगा मैं फिर बता दूँ यद पर इस बार जोड़कर बड़ा ही विबाद कभी से आ गया है चात्रकरण उसके अलावा जब आप पेपर टू से लेकर सिक्स तक का आप मैरिट में आ जाते हैं तो नो डॉट इसके बाद अलग से सो नमबर का आपसे भाईवा इंटर्वियू लिया जाएगा मात्र सो नमबर का है आप गौर किजिए मात्र हंड़ेट मात्र का इंटर्वियू है असपस्ट हो गया कि इंटर्वियू का जो माक्स है उसका इंपोर्टेंस जादा नहीं है क्योंकि अगर ये इंटर्वियू का मार्स राता तिन सो नमबर का दो सो नमबर का तो इसकी खुब भैलू होती मतलब ये कहाना चाह रहे है छादर्वियू आप अगर मुख परिच्छा में ही नमबर बहुत ज़्यादा ले आते है इंटर्वियू में नमबर की बाद्यता खतम कर दी गई है जारखन में कि आपको सो में इतना नमबर लाना ही है ऐसी कोई बाद्यता नहीं है मतलब एक मुख पूर रन नीती बनाई है आप लोग कि आप मुख परिच्छा में ही इतना अच्छा नमबर ले आएं कि इंटर्वियू में नमबर 20 दे, 40 दे, 50 दे या 30 दे हमारा स्लेक्षन होगा क्योंकि मैं मुख परिच्छा में इतना अच्छा नमबर लाया हूँ क्योंकि इंटर्वियू तो मात्र 100 नमबर का है इससे एक बाद जाहर होती है कि अगर यहां नमबर कम पड़ गया मुख परिच्छा में तो यहां नमबर अधिक आने के बाद भी आपका स्लेक्षन नहीं होने की संभावना है अच्छा नमबर आने के बाद भी स्लेक्षन साथ नहीं हो लेकिन अगर यहां मास अच्छा आजाए तो यहाँ कम भी आईल्टेन होने, तब भी आपका सेलेक्शन होना 110% फिक्स है, तो चाहतर करें, एक महत्रपूर्ण रग लेती है, मैं समझता हूँ, जब भी आप प्रशन का उत्तर लिखें, बिसे निस्ट लिखित में, तो प्रयास करें, एक मन में उत्तर लिखते जाएं, लिखने के बाद एक मन में अपने आप एक डाइग्राम बना लें, कि उसका उत्तर को डाइग्राम के माध्यम से कैसे इंटर्प्रेट कर सकते हैं, कैसे हम एक्जामनर को दरसा सकते हैं, कि इस उत्तर को इस मैप के सहरे ऐस से भी बताई जा सकती है एक ड्रॉइंग कीजिए उस मैप के सारे अपने आप एक डाइग्राम क्रेट कीजिए और उस डाइग्राम के माद्यम से उत्तर लिखने के दोरान बीच में या उत्तर लिखने के अंत में तुन्त एक डाइग्राम बनाएं और डाइग्राम के माद्य इन्मसे उत्तर की ब्याख्या को दर्षाएं यह आप दिखाएंगे इन्टर्नल अश्ट्रक्ऩर एष्ट आण तो चैसे यह लिखेंगे आंज नगें सरचन तुना यह इन्टर्नल आस्ट्रेक्षर आर्थ का एक डाइगराम बनाएए और उसको दिर्शकाइए आप पढ़ेंगे राश्पती के कारे राश्पती के क्या क्या कारे हैं उनकी क्या सिमाए हैं तो लिखने के बाद एक डाइगराम बनाये देए कि राश्पती ये सिमा ये उनका वर्क को दिखा दिये एक डाइगराम के माद्यम से ऐसा लिखने से आपका उत्तर अन से अलग होगा अलग दिखेगा आपके मार्स अन से ज़्यादा होने की संभावना दिखेगी अलग से उत्तर दिखेगा ऐसा डाइगराम आप देते हैं तो आपके उत्तर अच्छी मानी जाएगी आपके नंबर अच्छी आएंगे चात्रकरन मैं आपके यह बता दूँ कि इच पेपर 55 to 60 परसेंट अगर नंबर आप मुख परिछा में ले आते हैं 55 to 60 मतलब अगर 200 नंबर का है तो पर पेपर 110, 110, 110, 110 यहां 90 यह 100 से पार ले आते हैं मतलब 200 में 110 55 मार्शा अगर आप लाके आगे बढ़ते हैं तो आपका सेलेक्शन 110 परसेंट फिक्स है मतलब 55 पर तिसन नंबर ले आते हैं मेंस में तो आप इंटर्व्यू के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे ऐसा अभी तक ऐसा ही ट्रेन देखी गई है तो छात्रगन मैं पर्यास किया कि JPSC की सिलिबस क्या है रन नीती आपको कैसी बनाने चाहिए उत्तर कैसे लिखा जाए कौन सिक्षन छुड़ी जाती है किसकी जबाब दी जाती है आपने ये देखा छात्रगन जब भी प्रस्न पेपर टू से लेकर शिक्स तक अगर प्रस्न कोई जार्खन से रिलेटेड अगर आ जाए तो आप उसका उत्तर जरूर लिखने का प्रयास करें अगर आप प्रस्न जार्खन का प्रस्न अगर टच करते है तो आपका नंबर मैं समझता हूँ अच्छा आएगा अच्छा आता ही है प्रस्न प्रयास करें कि पेपर टू से सिक्स तक में अगर जार्खन जाएगा तो उसका उत्तर आप जरूर लिखने का प्रयास करें छार्टगन मैं समझता हूँ आप सिलेबस और घरनिती का कुछ महत्वपून भाग जो मैंने बताया आप उसका फॉलो करेंगे और आप त्यारी आज से लग जाएंगे ताकि आने वाला जे पेसी 7, 8, 9 जिसके फेकेंसी आने वाली है आप अच्छा तरह से त्यारी कर पाएंगे और अपनी सफलता को प्राप कर पाएंगे ओकी ठैंक यू